भोजपुरी गायक और अभिनेता समर सिंह अब उत्तर प्रदेश में Akhilesh Yadav के साथ साथ उनकी पत्नी डिंपल यादव की राजनीतिक इज्जत बचाने का काम करेंगे। जी हां, उत्तर प्रदेश में उपचुनाव है लोकसभा का। आजमगढ़ की सीट पर Akhilesh Yadav अपनी सीट छोड़ चुके हैं और आजमगढ़ समाजवादी पार्टी का गढ़ माना जाता है। यादव और मुस्लिम वोटों की बहुलता ने कभी भी सपा को यहां कमजोर नहीं होने दिया, लेकिन अब सामने भाजपा भी चुनौती दे रही है। भोजपुरी के ही एक और स्टार है सिनेमा के, दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ। उनको यहां पर एक लंबे वक्त से भारतीय जनता पार्टी ने काम पर लगाया है। हालांकि दिनेश लाल यादव जो है वो पहले चुनाव हार चुके हैं Akhilesh Yadav के सामने ही, लेकिन इस बार उनका समीकरण दूसरा है। इस बार सामने Akhilesh Yadav या मुलायम सिंह या कोई ऐसा नेता नहीं है जो उत्तर प्रदेश में यादव वोटों के बीच में या समाजवादी पार्टी के बीच में बड़ी हैसियत रखता हो। इस बार डिंपल यादव चुनावी मैदान में है और डिंपल यादव सियासत के मैदान की कच्ची खिलाड़ी मानी जाती हैं और यादव वोटरों के बीच में भी डिंपल यादव की एक अलग तरीके की पहचान है। जो हार्डकोर यादव वोट है उसमें उस तरीके का इंथुजियाज्म नहीं देखने को मिलता है डिंपल यादव को लेकर के। तो भारतीय जनता पार्टी भी इसको मान रही है कि अगर मौका मिल रहा है तो ये किले में सेंध लगाया जा सकता है। और दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी के सामने भी अपना गढ़ बचाने की चुनौती है। तो भोजपुरी स्टार और राजनीतिक बहू के बीच इस बेमेल मुकाबले को बैलेंस करने के लिए समाजवादी पार्टी ने भी एक भोजपुरी स्टार को राजनीतिक बहू की तरफ से मैदान में उतारने का फैसला किया है। आइए विस्तार से जानते हैं इस खबर को और पूरे घटनाक्रम को। नमस्कार, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। तो उत्तर प्रदेश की एक लोकसभा सीट है आजमगढ़, जिला भी है। यहां से उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष Akhilesh Yadav सांसद हुआ करते थे। इन्होंने इस्तीफा दे दिया था क्योंकि इनको विधानसभा चुनाव लड़ना था, जिसके बाद अब इस सीट पर उपचुनाव होने वाला है, जिसकी तैयारी में समाजवादी पार्टी जुट गई है। भारतीय जनता पार्टी ने निरहुआ को इस सीट पर लगाया हुआ है। एक बार Akhilesh Yadav के हाथों चुनाव हार चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से उनके पास मौका है कि वो डिंपल यादव को चुनाव हरा दे। अब समाजवादी पार्टी की तरफ से डिंपल यादव अकेली पड़ती हुई नजर आ रही थी। उनकी इमेज समाजवादी पार्टी को काफी नहीं नजर आ रही थी कि उनको चुनाव जिता सकती है, इसलिए समाजवादी पार्टी ने इस सीट को जिताने के लिए डिंपल यादव के साथ साथ में समर सिंह को भी मुकाबले में उतार दिया है। अब देखना होगा कि वो इस उपचुनाव को जीत करके या जितवा करके पार्टी गरिमा बचा पाते हैं या नहीं। ऐसे में ये तमाम चीजें जो हैं बड़ी चर्चा का विषय है कि मुख्यमंत्री, जो पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने एक गायक को, भोजपुरी गायक को, उनसे करीबियां भी उनकी मानी जाती है, उनको वहां पर मैदान में उतारा है ताकि एक तरीके से डिंपल यादव की मदद कराई जा सके। हालांकि ये अनौपचारिक मुलाकात थी, लेकिन इसकी तस्वीरें आई हैं, जिसके बाद ये उम्मीद की जा रही है कि समर सिंह डिंपल यादव को वहां पर सुरक्षित रखने के लिए और निरहुआ के सामने जो हार की संभावना जताई जा रही है उससे बचाने के लिए काम करेंगे। आजमगढ़ के उपचुनाव में पार्टी की तरफ से प्रचार करने का काम करेंगे। पार्टी की गरिमा के साथ साथ डिंपल यादव को भी वहां से बचा सके। आपको बता दें, आजमगढ़ से समाजवादी पार्टी अभी तक कभी भी चुनाव नहीं हारी है। इससे पहले मुलायम सिंह लगातार इस सीट से जीतते रहे हैं, उसके बाद Akhilesh Yadav जीते। इसकी वजह यह है कि यह इलाका जो पूरा है यादव और मुस्लिम बाहुल्य इलाका है। विधानसभा चुनाव में भी कुछ खास भारतीय जनता पार्टी वहां कर नहीं पाई थी। आजमगढ़ के एक नेता ने चैलेंज करके भारतीय जनता पार्टी को चुनाव हरवा दिया था और भारतीय जनता पार्टी का मानना यह है कि लोकसभा चुनाव का जो माहौल होता है वो विधानसभा से दूसरा होता है, इसलिए अगर निरहुआ को वहां से उतारा जाता है और मजबूत चुनाव लड़ा जाता है तो आने वाले दिनों में मजबूती भी हो सकती है और समाजवादी पार्टी के वोटों में कटौती के साथ साथ आगे भी एक बड़ा संदेश जा सकता है। ऐसे में देखने वाली बात होगी कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच मुकाबला चलता है और बाद में जो भारतीय जनता पार्टी, अगर भारतीय जनता पार्टी यहां से चुनाव जीतती है या प्लस में जाती है तो वो पूरे प्रदेश में और खास करके मध्य उत्तर प्रदेश और पूर्वांचल में यादव वोटों के बीच जो समाजवादी पार्टी का गठजोड़ एक तरीके से जो समीकरण है उसको, उस मिथक को तोड़ने में भारतीय जनता पार्टी को मदद मिलेगी, जो आने वाले दिनों में भाजपा को फायदा पहुंचाएगा। चौबीस में लोकसभा चुनाव है तो उसकी भी एक तरीके से वो निगाह हो सकती है। क्या कुछ होगा वो देखने वाली बात है। आपकी राय क्या है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो को साझा करिएगा। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। कैमरे पर मेरे साथ पीयूष कुमार चौरसिया थे। शुक्रिया।